अगर आपकी गाड़ी की भी वाइपर ब्लेड ऐसी आवाज़ करती है और ऐसे निशान छोड़ती है पानी के तो चलो फ्री में ठीक करना सिखा देता हूँ। ब्लेड मत खरीदना। ब्लेड को ऊपर उठाओ, इसको घुमाओ। छोटा सा लीवर है, इसको प्रेस करो। दूसरे हाथ के अंगूठे से ब्लेड को थोड़ा साइड करो, ब्लेड को खिसका के निकाल दो। फ्रेम को विंडशील्ड के ऊपर रखो। अब ध्यान से देखोगे, फ्रेम की एक साइड टिकी हुई है विंडशील्ड के ऊपर, दूसरी नहीं टिकी हुई है, गैप है। हमको ये बैलेंस करना है। स्क्रू ड्राइवर लो, जिस तरफ़ से टिकी हुई है उस साइड से उसको उठाओ। दो तीन बार में हो जाएगा। अब फ्रेम को विंडशील्ड पे रख के देखो, गैप चला गया, तो अभी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। ब्लेड्स को वापस इसके अंदर डालो अच्छे से तरीके से, बहुत ईजी है। अब चला के देखते हैं। देखो कोई भी नॉइज नहीं है, तो फालतू की ब्लेड मत खरीदना। अगर ब्लेड की कंडीशन ठीक है, अगर से नॉइज है तो ये तरीका कर सकते हो। लेकिन मेरी वाइपर ब्लेड्स दो साल पुरानी हो चुकी थी, तो मैं स्विच कर रहा हूँ बोश की फ्रेमलेस वाइपर ब्लेड्स के ऊपर। ट्वेंटी फोर सिक्सटीन का पेयर आता है ब्रेजा में, बहुत अच्छी है। छोटा सा कवर है, पुश करो, ऊपर उठाओ, फ्रेम में डालो जोर से, फिर इस कवर को वापस बंद करो। सी नो नॉइज।